namskar dosto, आज के हमारे इस video का टॉपिक है, आज हम बात करने वाले what is MCCB, यानी कि जो mccb होता है वो किस तरीके से काम करता है, पूरा मैं आपको यहाँ पर डिटेल से समझाऊंगा। और दोस्तों मेरे पास का चार क्वेश्चन भी है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग बात करेंगे। पहले बात करेंगे हम लोग what is MCCB, और दूसरा हमारा type of MCCB, और we we use MCCB, ठीक है। और चौथा जो रहेगा हमारा ऑपरेशन प्रिंसिपल ऑफ MCCB, जो किस तरीके से काम करती है वो मैं आपको सारा टॉपिक टू टॉपिक में इसके अंदर मैं समझाऊंगा। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। और पहला है हमारा what is MCCB. तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको MCCB का फुल फॉर्म बताऊंगा। MCCB का फुल फॉर्म बताया दोस्तों हमारा molded case circuit circuit breaker, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया हमारे इसका MCCB का फुल फॉर्म। अब ये किस तरीके से काम करती है आप उस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। हम लोग बात करते हैं इस चीज़ के बारे में। जो MCCB है वो हमारा एक electrical protection divice होता है जो दोस्तों, जो जो क्या है हमारी जो इलेक्ट्रिकल की जो motor होती है उसको protection देने का काम करता है इलेक्ट्रिकल की motor को। अभी कि ये क्या है हमारे को इलेक्ट्रिकल की motor को टू टाइप से, मतलब दो तरीके से protection को प्रोवाइड करवाता है। नंबर एक है दोस्तों हमारा short circuit protection की तरीके से बत, काम करता है, और एक होता है दोस्तों हमारा ओवरलोड ओवरलोड करंट की करंट से भी हमारे को motor को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। टोटल दो टाइप्स होते हैं इसके। एक तो होता है दोस्तों हमारा short circuit protection और एक होता है दोस्तों हमारा overload protection, जो मैं MCCB provide करवाती है हमारी motor को, ठीक है। अब आपको पता ही होगा short circuit protection कैसे काम करता है, वो तो आपको मालूम ही है। और इसके अलावा जो ओवरलोड का जो है वो भी आपको पता ही है किस तरीके से काम करता है, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया यहाँ पे कि इसका फुल फॉर्म होता है molded case circuit breaker, ठीक है। टू टाइप की protection provide करवाती है, short circuit and overload protection, ठीक है। अब हमारा दूसरा जो टॉपिक रहेगा दोस्तों वो है हमारा type of MCCB, यानी कि MCCB के कितने प्रकार होते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एज पर पोल, ठीक है। अब पोल के अनुसार हमारी MCCB को कितने भागों में बांटा गया है। पहला है दोस्तों हमारा टू पोल की MCCB, ठीक है। एक आती है दोस्तों हमारे 3 pole की MCCB और एक आती है हमारे 4 pole की MCCB। मतलब आपको मार्केट में तीन तरह की MCCB देखने को मिल जाएगी। एक तो है 2 pole की MCCB, 3 pole की MCCB और एक है दोस्तों हमारे 4 pole की MCCB, ठीक है। ये तो हो गया हमारा इसमें पोल के अकॉर्डिंग हमने इनको बांट दिया। अब इसमें क्या है ना दोस्तों, क्लास वाइज भी बात बात करी जाए इनमें तो इनमें क्लासेस भी आती हैं, जो होती है हमारी एक तो बी टाइप क्लास और C type, D type, K type और जेड टाइप। टोटल पांच तरह की इसमें क्लासेस आती है, उसके अकॉर्डिंग भी हमारी MCCB को बांटा गया है। ये क्लास क्या होती है, मैंने MCB के ऊपर में इसके लिए एक रिलेटेड वीडियो बना रखा है, आप वो ज़रूर जाके देखिएगा कि उसमें किस तरीके से हमें हमने इस क्लास को डिवाइड कर रखा है। वो सेम टू सेम जो है हमारी MCCB के ऊपर में भी वो ही लागू होगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों हमारी, <clears throat> जैसे मान लो दोस्तों क्या होता है बेसिकली अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो जो हमारी MCCB है उसके current rating के अकॉर्डिंग किस तरीके से बांटा गया है, ठीक है। Basically use MCCB रेटिंग, ठीक है। अब इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि भी बेसिकली यूज़ MCCB रेटिंग, जो MCCB की रेटिंग होती है वो उसको किस तरीके से बांटा गया है। सबसे पहले स्टार्ट होता है दोस्तों हमारा 100 एम्पेयर, 100 एम्पेयर के बाद में आती है 125 एम्पेयर की MCCB, 150 एम्पेयर की MCCB, एक आती है 200 एम्पेयर की MCCB, एक आती है दोस्तों हमारे 250 एम्पेयर, फिर आता है 400 एम्पेयर, 400 एम्पेयर के बाद में आता है 630 एम्पेयर की MCCB, और 630 एम्पेयर की MCCB के बाद आती है हमारी 800 एम्पेयर की MCCB, ठीक है ना दोस्तों। तो 800 एम्पेयर की MCCB के बाद में आता है हमारा 1000 का MCCB आता है, और एक आता है दोस्तों हमारा 1600 एम्पेयर तक का MCCB। टोटल दोस्तों इस इन इन तरह के हमारे को MCCB जो है current rating के अकॉर्डिंग हमारे को मार्केट में अवेलेबल मिल जाती है, ठीक है। वापस मैं आपको इनमें वापस थोड़ा और डिटेल में बताना चाहूँगा। एक तो हम लोग यूज़ करते हैं 100 एम्पेयर, एक होता है 125, 150, 200, 250, 400, 600 और 600 एम्पेयर तक की MCCB का क्या है ना दोस्तों हम लोग अधिकतर यूज़ करते हैं, क्योंकि इंडस्ट्रियल लाइन में 630 की MCCB जो होती है उसका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। इससे ऊपर क्या है ना दोस्तों हम लोग 630 तक की MCCB का ही यूज़ करते हैं इंडस्ट्रियल लाइन में। इससे ऊपर क्या है दोस्तों हमारे जो ACB जो होते हैं, हमारे ब्रेकर जो आते हैं ना, उसका हम लोग यूज़ करना चालू कर देते हैं। ACB का मतलब होता है एयर सर्किट ब्रेकर। इसके ऊपर में मैं नेक्स्ट टॉपिक में दोस्तों आपके लिए वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। अब हम बात करते हैं, मैंने आपको यहाँ पे बताया कि type of MCCB मैंने आपको क्लियर हो चुका है आपका कि भाई MCCB किस तरीके से काम करती है, इसके कितने कितने टाइप होते हैं, एज पर पोल के अकॉर्डिंग में मैंने आपको बताया, और एज पर हमने ये भी बात करी कि MCCB की रेटिंग किस तरीके से इसको डिवाइड किया गया है, किन किन रेटिंग में हमारे को MCCB जो है वो हमारे को मार्केट में अवेलेबल मिल जाती है। अब हमारा तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, we we use MCCB, हम लोग MCCB का यूज़ कैसे क्या करते हैं और हम हम लोग MCCB का यूज़ क्यों करते हैं। MCCB का यूज़ जो है दोस्तों हम लोग MCB की जगह पे करते हैं, ठीक है। ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपको इंटरव्यू में पूछ ले कि भी पूछा भी जा सकता है कि आप लोग <clears throat> MCCB का यूज़ MCB की जगह पे क्यों करते हैं, तो आपको वहाँ पे यही बताना है कि हम लोग एज पर रेंज के अकॉर्डिंग क्या है कि हम लोग MCCB का यूज़ जो है MCB की जगह पे करते हैं। क्योंकि जैसे मान लो दोस्तों क्या होता है ना, और इसका यूज़ क्या है कि दोस्तों हम आगे बात करते हैं जो हाई वोल्टेज, ठीक है, हाई वोल्टेज एंड करंट के तौर पे भी हम लोग इसका यूज़ करते हैं। जहाँ पे हमें हाई वोल्टेज और करंट, हाई करंट की अगर हमें ज़रूरत होती है तो वहाँ पे क्या है कि दोस्तों हम लोग MCCB का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, ना कि हम लोग वहाँ पे MCB का यूज़ करते हैं। वहाँ पे दोस्तों हम लोग किसका यूज़ करेंगे, जो हमारी MCCB है उसका सबसे ज़्यादा हम लोग वहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। जो हमारी MCCB की जो रेटिंग जो होती है, हाईएस्ट रेटिंग आती है दोस्तों हमारी MCCB में, वो आती है तिरसठ एम्पेयर की। और जो हमारी MCCB की रेटिंग स्टार्ट होती है वो 100 एम्पेयर से स्टार्ट होने के बाद में 1600 एम्पेयर तक की MCCB जो है वो हमें मार्केट में देखने को मिल जाती है। जहाँ पे अगर हाई वोल्टेज और करंट की बात करी जाए तो वहाँ पे हम लोग M C C का ही यूज़ करते हैं, mcb का यूज़ दोस्तों हम लोग नहीं करते हैं। जैसे मान लो दोस्तों आपके पास में कोई motor है, ठीक है, उसका जो करंट है वो सौ एम्पेयर तक का उसका करंट है, ठीक है, सौ एम्पेयर करंट वो लेगी लेगी motor, ठीक है, या फिर सौ एम्पेयर से ज़्यादा है, तो वहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या है कि mcb का यूज़ ना करके वहाँ पे हम लोग MCCB का यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि mcb का जो मिनिमम जो सॉरी मैक्सिमम जो करंट है वो सिक्सटी थ्री एम्पेयर तक की MCCB, MCB ही हमें क्या है कि मार्केट में अवेलेबल मिलती है, ठीक है। अगर हम ampere load ampere load adjust करने का दोस्तों इसमें क्या होता है ना, एक स्विच होता है, ठीक है। एक तीसरा पॉइंट दोस्तों हमारा यह भी रहेगा कि इसमें जो एम्पेयर लोड का जो एम्पेयर लोड का एडजस्ट करने के लिए एक स्विच दिया जाता है, वो स्विच इसलिए दिया जाता है क्योंकि हम क्या है कि लोड के अकॉर्डिंग हम लोग क्या है कि उसका current rating को उसको हम सेट कर सकते हैं, ठीक है। MCCB के अंदर में ऐसा सिस्टम दिया जाता है एक, जैसे मान लो ये सौ एम्पेयर का MCCB है, ठीक है, तो उसमें क्या है ना दोस्तों, हम लोग जैसे मान लो मैं आपको कैसे क्या बताऊँ, जैसे कि हमारा मान लो सौ एम्पेयर से ज़्यादा है, ठीक है, सौ एम्पेयर से ज़्यादा करंट है, ठीक है, तो जैसे मान लो हमने चालीस एम्पेयर पे उसको हमने सेट कर दिया कि भाई चालीस एम्पेयर तक जैसे हमारी motor जाएगी तो वहाँ पे वो ट्रिप पे हो जानी चाहिए, मतलब चालीस से ज़्यादा गया करंट हमारे उस motor के अंदर में तो वहाँ पे हमारे MCCB क्या है कि तुरंत ट्रिप मार जाएगी, ठीक है। ये तो हो गया दोस्तों हमारा चालीस एम्पेयर तक का, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सौ एम्पेयर तक का हमारा motor का फुल लोड करंट है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है कि करेगी हमारे MCCB अगर चालीस एम्पेयर से ज़्यादा जाएगा तो वहाँ पे जो हमारी MCCB है वहाँ पे ट्रिपिंग का काम करेगी, वो सीधा क्या है कि वहाँ पे ट्रिप हो जाएगी और उससे आउटपुट से जो निकलने वाला करंट है हमारी motor में नहीं जाएगा, जिससे क्या है कि हमारी motor जलने से बच सकती है। तो वो सारी चीज़ें उसमें क्या होता है ना दोस्तों, एम्पेयर लोड को एडजस्ट करने के लिए क्या है कि एक स्विच स्विच दिया जाता है। स्विच के अलावा आप उसको पोर्ट भी कह सकते हैं, जिसमें अपन टेस्टर लगा के उस पोर्ट को इंक्रीज़ कर सकते हो और डिक्रीज़ कर सकते हैं, कम भी कर सकते हो और ज़्यादा भी कर सकते हैं। सारी चीज़ें इसमें अवेलेबल दिखाई जाती है MCCB के अंदर में, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं हमारा जो अगला पॉइंट जो रहेगा, और अगर हम यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, रीसेट टेस्ट बटन, ठीक है। आप इस चीज़ को और समझिए, जो हमारा रीसेट टेस्ट बटन जो होता है वो भी हमारे को एमसीसी में, MCCB के अंदर में प्रोवाइड करवाया जाता है, ठीक है। रीसेट का मतलब दोस्तों हमारा ये हो गया, जैसे मान लो हमारी जैसे ट्रिप भी हो जाती है motor कितनी बार, ठीक है, जो हमारा MCCB वो ट्रिप हो जाता है। जैसे मान लो हमारे पास MCCB है, ठीक है, उसके अंदर बीच में ऐसा लीवर होता है ऑन ऑफ के लिए, ठीक है, एक तो ऑन का होता है और एक लीवर होता है हमारा ऑन ऑन का, और एक होता है दोस्तों हमारा लीवर ऑफ का, ठीक है। और बीच में जो इसमें पॉइंट दे रखा है, साइड में दे रखा है, जैसे मैं थोड़ी सा मैं आपको यहाँ पे डायग्राम बना देता हूँ, जिससे क्या है कि आपको थोड़ा सा डिटेल में क्लियर हो जाएगा कि भी कैसा क्या सिस्टम होता है इसमें। एक तो होता है दोस्तों ऊपर की तरफ ऑन होती है हमारी MCCB, और नीचे की तरफ में क्या है कि जो हमारी MCCB है वो ऑफ होती है, और बीच में क्या रहती है, जब भी इसका लीवर बीच में रहेगा तो हमारी MCCB क्या है कि वहाँ पर ट्रिप हो जाएगी। तो जब भी हम इसको रीसेट करने जाए तो पहले क्या है कि दोस्तों हमको इसको क्या है ना ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है, ऑफ करके ही आप इसको ऑन कर पाओगे। आप जैसे मान लो ट्रिप की कंडीशन है, ठीक है, तो आप सीधा इसको अगर ऑन लीवर्स का लीवर जो आप उसको ऑन की तरफ करोगे तो वो रीसेट नहीं होगा, पहले आपको उसको ऑफ करना पड़ेगा, फिर उसके बाद ही ऑन होगा। तो वो होता है दोस्तों हमारा रीसेट, है ना, उसमें रीसेट हो जाता है कि हमारे MCCB को हमने रीसेट कर दिया। ठीक है, अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे टेस्ट बटन के बारे में कि भी टेस्ट बटन किस तरीके से काम करता है। जो हमारी MCCB होती है, जैसे मान लो मैं आप एक छोटा सा डायग्राम और बना देता हूँ जिससे क्या है आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो हमारे पास में आर वाई बी सप्लाई है, ठीक है, R Y B three phase का MCCB हमारे पास में 3 pole में, ये हो गया हमारा आर वाई और बी। ऊपर तो हमारी इनपुट सप्लाई है और नीचे दोस्तों हमारे आउटपुट सप्लाई है। इसमें क्या है कि एक साइड में एक टेस्ट बटन दिया जाता है, जिससे क्या है कि हम लोग मंथली चेक करते हैं कि जो हमारी MCCB वो ट्रिप हो रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, जो हमारा टेस्टर है हम उसको जैसे ही, जैसे हमारा पावर ऑन है, ठीक है दोस्तों, हमने क्या किया उसको ऑफ है, ठीक है, पावर ऑन है, जैसे हमने इसको टेस्ट को बटन को, टेस्ट वाले बटन को जैसे हम लोग दबाएंगे ना, तो वहाँ पे क्या है कि हमारे MCCB ऑफ हो जाएगी। तो हम लोग उसको क्या है कि मंथली तो मंथली हम उसको चेक भी चेक भी कर सकते हैं। जैसे आपने मान लो एक महीना मान लो कि हमने हर एक महीने में हमारे को MCCB को चेक करना है, तो कुछ इस तरीके से दोस्तों क्या है कि हम लोग हमारे MCCB को चेक कर सकते हैं टेस्ट बटन के थ्रू। रीसेट का मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया था। और मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो हमारी MCCB है उसका क्या है कि जो मेन पैनल जो होता है हमारा, जैसे मान लो जो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन होती है, ठीक है, उसमें सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ किस तरीके से किया जाता है आप उस चीज़ को समझिए। जो हमारा मेन पैनल है, ठीक है, हमारे मेन पैनल में थ्री फेस आ रहा है और इसके आउटगोइंग से दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, जैसे इसमें हमारी आउटगोइंग निकली, थ्री फेस निकला इसमें आर वाई बी, ठीक है, और आउटगोइंग से हम लोग क्या करते हैं, जो भी हमारे सप्लाई लेती है, जो भी सप्लाई होती है उसको हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, हम लोग उसको वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं अलग अलग लाइन के अंदर में। अब डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया जाता है अब उस चीज़ को समझिए। जो डिस्ट्रीब्यूशन जो हम लोग करते हैं वहाँ पे, जैसे कि मान लो हमने डिस्ट्रीब्यूट किया सप्लाई को, तो जैसे मान लो हमारे आगे में MCB लगा दी, थ्री थ्री pole का, सॉरी थ्री pole का MCCB लगा, MCB लगा दिया और 4 pole का लगा दिया, तो उस तरीके से हम लोड को डिवाइड कर सकते हैं। जैसे कि आप इसको ये ऐसा भी बोल सकते हो, जो अल्टी पैनल जो होते हैं हमारे लो टेंशन वाले जो इतने भी पैनल होते हैं, उन पैनल में क्या है कि हम लोग मेन में तो दोस्तों हम लोग क्या यूज़ करते हैं MCCB, और MCCB से जो आउटगोइंग जाता है हमारा, जो भी हमारा आउटगोइंग निकलेगा, थ्री फेस निकलेगा, तो वो क्या है कि वहाँ पे हम लोग MCB लगा के हम इसका आउटगोइंग में पावर सप्लाई को पहुँचा देते हैं, जिससे कि हमारा कोई भी छोटी मोटर चलानी हो या फिर मैं लाइटिंग का लिए कोई फीडर हो, तो कुछ इस तरीके से क्या है कि हम MCCB का यूज़ जो है दोस्तों हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन के लिए भी इसका किया जाता है। अब ये दोस्तों यहाँ पे क्या है कि एक बात और एक और आ जाती है कि protect protection of connecting load, ठीक है, आप इस चीज़ को अच्छे से समझिएगा। जो protection कनेक्टिंग लोड जो होता है वो हमारे जो, जैसे मान लो आप इसको ये कह सकते हो सब लोड, जो भी MCCB के आउटपुट में जितने भी लोड लगे होंगे तो ये क्या करेगा, उनको भी प्रोटेक्ट करने का काम करेगा, क्योंकि इसका जो कनेक्शन हम लोगों ने क्या कर रखा है, MCCB से उठा रखा है। इसके आउटगोइंग में जितने भी हमारे पावर सप्लाई लगी होगी, तभी हमने जैसे मान लो MCCB हम लोग यूज़ कर रखी है वो लगी हुई होगी, तो जिससे क्या है कि हमारा उसको भी प्रोटेक्ट, जो सब लोड जो भी होगा उसको भी प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। अगर वहाँ पे भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हम लोग ये हमारी MCCB क्या है वहाँ पे ट्रिप हो जाएगी। जैसे मान लो हमने वहाँ पे 4 pole में पावर सप्लाई घुमाया, ठीक है, आर वाई बी लिया, ठीक है, 3 pole की three, three phase power supply ली, ठीक है, तो 4 pole के MCCB में हम 3 फेज पावर सप्लाई ली, तो 3 pole के MCCB का भी, 3 pole के mcb का भी हम लोग वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो मतलब कुछ तरी-, इस तरीके से इसका मतलब यही है कि हमारे जो सब लोड जो होगा इतना भी उसको प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। अगर मान लो हमारे mcb में भी कोई प्रॉब्लम आती है आउटगोइंग में, तो वहाँ पे क्या है कि ये ट्रिपिंग का काम करेगी। अब दोस्तों क्या है कि जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं कि भी जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो किस तरीके से काम करता है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट था operation as principle, operation principle of MCCB, ठीक है। आप इस चीज़ को अच्छे से समझिएगा, जिससे क्या है कि आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि अधिकतर जो इंटरव्यू होता है इलेक्ट्रिकल का वहाँ पे सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे थोड़ा डिटेल में समझाऊंगा। वीडियो क्या है दोस्तों थोड़ी लंबी हो सकती है, बट प्लीज़ आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। यहाँ पे क्या है दोस्तों, मैं यहाँ पे दो भागों में इसको मैं बांट लेता हूँ, ऑपरेशन और प्रिंसिपल को। यहाँ पे मैंने लिखा है operation, sorry MCCB operation, और यहाँ पे दोस्तों मैं लिख देता हूँ MCCB प्रिंसिपल, ठीक है। ये किस तरीके से काम करते हैं दोनों चीज़ें, तो वो आप उस चीज़ को आप जैसे भी आप समझोगे तो आपको अच्छे तरीके से आप वीडियो देखिए, आपको बहुत डिटेल में समझ में आएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं MCCB operation, ठीक है। ये MCCB operation क्या होता है कि किन किन तरह के ऑपरेशन MCCB में क्या क्या हमारे को देखने को मिल जाते हैं, आप उस चीज़ को समझिएगा। जैसे हमारे MCCB operation के बारे में बात करें तो सबसे पहला ऑपरेशन रहता है दोस्तों हमारा ओवरलोड, ठीक है, ओवरलोड करंट, ठीक है। आप उस चीज़ को समझिएगा ओवरलोड करंट की। जैसे ओवरलोड करंट पे हमारी MCCB operate हो गई, ऑपरेशन किया है इसने, और इसमें क्या है, इसका प्रिंसिपल रहेगा बाईमेटालिक स्ट्रिप, ठीक है। ये किस तरीके से काम करती है आप उस चीज़ को समझिएगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ थोड़ा बाईमेटालिक स्ट्रिप। अब इसमें क्या होता है, जैसे मान लो दोस्तों आपकी जब भी MCCB है, ठीक है, ओवरलोड की कंडीशन जब भी आएगी तो ये क्या करेगी, इसमें जो बाईमेटालिक जो स्ट्रिप होती है उसके बारे में मैंने आपको बताया, यहाँ पे हम लिख लिया अभी। जैसे ऑपरेशन में हमारी MCCB में जैसे ओवरलोड की सिचुएशन आती है तो उस केस में क्या होता है, जो हमारी बाईमेटालिक जो स्ट्रिप जो होती है वो क्या है पहले से सीधा होता है, ठीक है। जैसे ही ओवरलोड की सिचुएशन आई तो वो क्या है कि हल्का सा मुड़ जाएगा। जो उसके आउटगोइंग से जो पावर सप्लाई जा रहा है वो कोयल, मैग्नेटिक कोयल के थ्रू जो आउट सप्लाई जा, जो पावर सप्लाई जाती है वो वहाँ पे सप्लाई को ब्रेक कर देगा, जिससे क्या है कि हमारी MCCB है वहाँ पे ट्रिप हो जाएगी। एक तो दोस्तों हमारा ये हो गया। अब ये हमें किस तरह का protection दे रहा है, अब यहाँ पे एक चीज़ और आपसे पूछा जा सकता है कि थर्मल इफेक्ट, इसको हम बोलते हैं दोस्तों थर्मल इफेक्ट, है ना। अब आपसे इंटरव्यू में ये भी पूछा जा सकता है कि थर्मल इफेक्ट के बारे में बताओ MCCB के अंदर में थर्मल इफेक्ट है जो MCCB के अंदर में किस तरीके से काम करता है, आप उस चीज़ के बारे में बताओ हमारी इस वीडियो के अंदर में, ठीक है। इंटरव्यू में आपको इस चीज़ के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। थर्मल इफेक्ट मैंने आपको बता दिया कि ओवरलोड की सिचुएशन जब भी आएगी तो बायोमेटालिक स्ट्रिप क्या है, ट्रिप, ट्रिप करवा देगी, तो हमारा वो थर्मल इफेक्ट कहलाता है। अब अगला रहता है दोस्तों हमारा शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट कैसे होता है, इसमें क्या होता है, एक मैग्नेटिक कॉइल लगी होती है, ठीक है। आप उस चीज़ को समझिएगा मैग्नेटिक कॉइल किस तरीके से काम करती है। ये होता है दोस्तों हमारा, इसके बारे में आपको और बाद में बताऊंगा कि भी इसमें कौन सा इफेक्ट आता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जैसे मान लो बच्चों मैग्नेटिक कोइल जो है ना, उसमें क्या है कि करंट घूमता हुआ जाता है। कुछ इस तरीके से दोस्तों क्या है कि हमारे को हमारी मैग्नेटिक कोइल दिखाई देती है, ठीक है। मैं इसका फोटो भी मैं लगा दूंगा स्क्रीन पे, जिससे क्या आपको पता लग जाएगा कि इसमें मैग्नेटिक कोइल किस तरीके की होती है। जैसे मान लो शॉर्ट सर्किट की कोई कंडीशन आती है, ठीक है, तो मैग्नेटिक कोइल ब्रेक होके वहाँ पे ट्रिपिंग का काम करेगी। तो इसको बोलते हैं हम लोग ई एम एफ, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। ये भी आपसे पूछा सकता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स MCCB के अंदर में किस तरीके से काम करता है। और एक आता है दोस्तों हमारा ऑन ऑफ, ठीक है। ऑन ऑफ में इसमें जो प्रिंसिपल होता है वो मैनुअल होता है, ठीक है। MCCB में ऑन ऑफ का सिचुएशन ये होता है कि मैनुअली हम इसको ऑन कर सकते हैं और मैनुअली हम इसको ऑफ भी कर सकते हैं, ठीक है। ये मैनुअली आप इसको ऑन करेंगे और मैनुअली आपका ये ऑफ हो जाएगा, ये हमारी मैनुअल रहता है, ठीक है। ऑटोमेटिक में दोस्तों क्या है कि ये ट्रिप का काम करेगी सीधा, ठीक है, पावर ऑफ कर देगी। और इसके अंदर में क्या है कि दोस्तों अगली video में हम लोग ये बात करेंगे कि हम लोग एसीबी के बारे में बात करें या आरसीसीबी के बारे में बात करें, तो दोस्तों प्लीज़ आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. आप ज़रूर को ज़रूर बताना।